गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sky chemistry classes में। और आज की इस क्लास में देखेंगे SP, sp2 और sp3 संकरण के अन्य उदाहरण। कुछ एग्जाम्पल अपन कर चुके हैं, कुछ और एग्जाम्पल्स अपन देखते हैं यहाँ। अब sp2 संकरण के अंदर, sp संकरण के अंदर, sp3 संकरण के अंदर अपन एल्केन, एल्कीन, एल्काइनों को एग्जाम्पल के रूप में लेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं एल्केनों में sp3 संकरण। अब एल्केनों में क्या होता है, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड होता है। तो अपन एथेन का एक एग्जांपल ले लेते हैं, C S three C S three, ये एथेन है। और कार्बनिक रसायन में संकरण निकालने का तरीका अपन जान चुके हैं पहले ही कि सिग्मा बंधों की संख्या गिन लो, चार है तो sp3 संकरण है, तीन है तो sp2 संकरण है, दो है तो sp संकरण है। तो यहाँ सिग्मा बंधों की संख्या चार चार है, तो संकरण कौन सा हो जाएगा, इस कार्बन का भी sp3 संकरण है और इसका भी sp3 संकरण है। यानी इसका sp3 संकरण होने का मतलब है इस कार्बन के पास चार sp3 संकरित कक्षक हैं, इस कार्बन के पास चार sp3 संकरित कक्षक हैं, एक, दो, तीन और ये चार। तो इस कार्बन के पास भी चार sp3 संकरित कक्षक हैं, ये कार्बन एक, दो, sp3 का मतलब चार sp3 संकरित कक्षक, तीन और ये चौथा। देखो यहाँ अतिव्यापन कर लेते हैं ये दोनों, यहाँ दो इलेक्ट्रॉनों का साझा करते हैं, इसका ये sp3 है, इसका भी sp3 है, इसको कहते हैं sp3 sp3 अक्षीय अतिव्यापन, अक्षीय अतिव्यापन। अब तीन तीन sp3 संकरित कक्षक बच गए, उनसे कौन जुड़े हुए हैं, हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। तो हाइड्रोजन के पास कौन से होते हैं, वन एस कक्षक होता है हाइड्रोजन के पास। तो हाइड्रोजन का वन एस कक्षक, एस कक्षक गोलाकार आकृति के होते हैं, ये वन एस कक्षक, तो ये वन एस किसका, हाइड्रोजन का, ये sp3 हो जाएगा, ये sp3 हो जाएगा, ये वन एस हो जाएगा किसका, हाइड्रोजन का। एक सिग्मा यहाँ बन जाएगा, यानी एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का, एक हाइड्रोजन का। फिर ये भी sp3 संकरण, संकरित कक्षक है, ये हाइड्रोजन का वन एस कक्षक हो जाएगा और यहाँ एक सिग्मा बन जाएगा। ऐसा ही इधर है, तीन sp3 संकरित कक्षक हाइड्रोजन के वन एस कक्षकों के साथ अक्षीय अतिव्यापन करके और तीन सिग्मा बंध बना लेंगे इस तरीके से, सिग्मा, सिग्मा और सिग्मा। तो ये एथेन अणु का निर्माण हो जाएगा। और इसमें कार्बन कार्बन बंध लंबाई जो है, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ होती है 154 पिको मीटर। ये बात हो गई एथेनों के अंदर संकरण की, एल्केनों के अंदर संकरण की।
एल्केनों के बाद में देखो एल्कीनों में संकरण देखते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं एथीन का। एल्कीनों में sp2 संकरण, एथीन में sp2 संकरण। एथीन कौन सी होती है? जिसमें कार्बन कार्बन क्या पाया जाता हो, द्विबंध पाया जाता हो। तो यहाँ एक सिग्मा बॉन्ड है, एक पाई बॉन्ड है, यानी द्विबंध के अंदर एक सिग्मा, एकल बंध सारे सिग्मा होते हैं, द्विबंध में एक सिग्मा और एक पाई बंध होता है। पाई बंधों की अपन चर्चा कर चुके हैं कि वो पार्श्वीय अतिव्यापन से बनते हैं, इस तरीके से साइड वाइज ओवरलैपिंग से। तो देखो सिग्मा बंधों की संख्या गिनो, एक सिग्मा बीच वाला, एक सिग्मा ये, एक सिग्मा ये, सिग्मा तीन हो गए इस कार्बन से जुड़े हुए। तो ये sp2 संकरण रखता है और ये भी sp2 संकरण रखता है, दोनों के संकरण sp2 है। अब जब दोनों के संकरण sp2 है, इसका मतलब इस कार्बन का एक sp2 संकरित कक्षक उस कार्बन के sp2 संकरित कक्षक के साथ मिलकर के सिग्मा बंध बनाएगा। sp2 का मतलब हो गया तीन sp2 संकरित कक्षक। देखो इस कार्बन के एक, दो और ये तीन sp2 संकरित कक्षक हो गए, क्योंकि एक S और दो P मिले, टोटल तीन मिले तो तीन ही बनेंगे, तीन sp2 हो गए, एक दो और तीन। इधर वाले कार्बन के पास भी तीन है, एक दो और ये तीन। तीसरा sp2 संकरित कक्षक जो है इस कार्बन के sp2 संकरित कक्षक के साथ ये sp2 sp2 क्या कर लेता है, अक्षीय अतिव्यापन कर लेता है। यानी तीन ही तो sp2 इसके पास है, तीन ही उसके पास है, दोनों का एक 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 sp2 संकरित कक्षक क्या कर लेते हैं, अक्षीय अतिव्यापन। और यहाँ दो इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है और एक सिग्मा बंध बन जाता है। अब बच गए क्या, एक sp2 ये बच गया, एक sp2 ये बच गया, दो ही उस पर बच गए। हाइड्रोजन के वन एस कक्षकों के साथ क्या करते हैं, अतिव्यापन करके और एक एक सिग्मा आबंध और बना लेते हैं। दो दो इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है, सिग्मा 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 और सिग्मा। ये वन एस है किसका, हाइड्रोजन का। शेष ये चारों भी क्या है, वन एस है किसके, हाइड्रोजन के। ये sp2 और ये भी sp2, ये भी sp2, ये भी sp2। तो यह है sp2s, sp2s अतिव्यापन। तो ये तो हो गया सिग्मा। अब बच गया पाई कैसे बना, तो प्रत्येक कार्बन पर दो पी काम में आ गए। कार्बन के पास पी तीन होते हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, दो काम में आ गए। एक असंकरित पी कक्षक जो है वो इनके पास उपस्थित होता है, जो तल के ऊपर और नीचे स्थित होता है। इस तरीके से दिखा दूं, कार्बन सिग्मा बॉन्ड तो ये बन ही गया, ये जो अपनी तरफ बॉन्ड रहेगा, जो आपकी तरफ रहेगा वो हाइड्रोजन के साथ, और ये दो देखने वाले से दूर रहेगा वो हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड। इधर ही ऐसे ही है, ये सामने वाला बॉन्ड है मोटी लाइन से और पीछे वाला बॉन्ड है डॉटेड लाइन से। क्यों है? क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर है वो इस टाइप की है, एक बॉन्ड आपकी तरफ है, एक इस तरफ है, और ये एक बॉन्ड इस तरीके से है, एक इस तरीके से, 120 डिग्री के एंगल पर यूं रखे हुए हैं जैसे प्लेन खड़ी हो। ये 120 डिग्री पर है, तो जो आपकी तरफ है वो मोटी लाइन से है, जो उधर है वो डॉटेड लाइन से दर्शा दिया है। अब प्रत्येक कार्बन परमाणु यानी ये कार्बन कार्बन बॉन्ड इस तरीके से हैं, दो हाइड्रोजन इस तरीके से और इस तरीके से हैं। इस कार्बन के तल के ऊपर और नीचे एक पी कक्षक है, ऊपर और नीचे ये एक पी कक्षक है। इस कार्बन के पास भी एक पी कक्षक है, क्योंकि दोनों ने sp2 संकरण में दो दो पी कक्षक काम में आए, एक एक असंकरित पी कक्षक बचा हुआ है। अब ये असंकरित पी कक्षक क्या करते हैं, पार्श्वीय अतिव्यापन करते हैं कार्बन के तल के ऊपर और नीचे, तो ये पाई बंध बनता है पार्श्वीय अतिव्यापन से। और ये क्या है, असंकरित पी कक्षक जो तल के ऊपर और तल के नीचे स्थित है। यानी ये तल है, ये मान लीजिए एक कार्बन है, ये दूसरा कार्बन है, इससे दो हाइड्रोजन ये लगे हुए हैं, इससे दो हाइड्रोजन ये लगे हुए हैं, तो इस तल के ऊपर आधा पी, नीचे आधा पी, इसके ऊपर और इसके नीचे, ये दोनों क्या करते हैं, पार्श्वीय अतिव्यापन करते हैं इस तरीके से। तो पाई आबंध का निर्माण होता है। और पाई आबंध को अपन इलेक्ट्रॉन क्लाउड के रूप में क्या करते हैं, इस तरीके से प्रदर्शित करते हैं। ये एच, ये तो हो गए चारों हाइड्रोजन। पाई आबंध को अपन इस तरीके से, यानी ये बादलों की तरह इस सिग्मा बंध पर छाए रहते हैं ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, इस तरीके से। बीच में सिग्मा बंध है, ये ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, इस तरीके से। तो ये है पाई बंध का निर्माण। तो ये एथीन अणु का निर्माण इस तरीके से होता है। इसमें ओवरऑल अपन यदि दिखाना चाहें पूरा, तो अब इसको यूं दिखा सकता हूं मैं, ये पी जेड कक्षक, ये भी पी जेड कक्षक, ये पी जेड, सॉरी ये पी एक्स या पी वाई में से ये कर लेते हैं पार्श्वीय अतिव्यापन इस तरीके से, और पाई बंध बन जाएगा। तो ये तो हो जाएगा सिग्मा और ये हो जाएगा पाई। पाई को अपन ने अलग से भी क्या कर दिया है, बता दिया है कि इस तरीके से पाई बंध का निर्माण होता है।
नेक्स्ट देखो अपन देखते हैं थर्ड है वो ethyne में sp3 संकरण, यानी एल्काइनों में, सॉरी sp संकरण, ethyne में sp संकरण। अब ethyne कौन सी होती है जिसमें कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है, वो ethyne होती है। कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड वाली ethyne होती है। तो सिग्मा बंधों की संख्या गिनो, देखो सिग्मा एक है, ये पाई है, ये भी पाई है, ये सिग्मा है, ये सिग्मा, यानी प्रत्येक कार्बन ने दो दो सिग्मा बना रखे हैं। सिग्मा बंधों की संख्या दो है तो संकरण sp होगा, दोनों का संकरण sp होगा, यानी एक s और एक p कक्षक मिलकर दो sp संकरित कक्षक बनाते हैं। यानी इस कार्बन के पास भी दो sp संकरित कक्षक हैं, इस कार्बन के पास भी दो sp, सॉरी sp संकरित कक्षक हैं, sp इस कार्बन के पास भी, इस कार्बन के पास भी दो sp संकरित कक्षक हैं। तो इस कार्बन के देखो दो, ये sp संकरित कक्षक, ये sp संकरित कक्षक। और आपको पता है संकरित कक्षक अपने आप को ऐसे व्यवस्थित करते हैं ताकि उनके मध्य मैक्सिमम डिस्टेंस रहे, मिनिमम रिपल्सन रहे। तो 180 डिग्री पर अपने आप को व्यवस्थित कर लेते हैं। इस कार्बन के पास भी दो sp संकरित कक्षक हैं, एक और ये दूसरा, दोनों के पास sp संकरित कक्षक है, हो गए दोनों। अब इस कार्बन का एक sp संकरित कक्षक उस कार्बन के एक sp संकरित कक्षक के साथ अक्षीय अतिव्यापन कर लेते हैं। तो ये sp sp अक्षीय अतिव्यापन, अक्षीय अतिव्यापन, और क्या बना लेंगे एक सिग्मा, दो इलेक्ट्रॉनों का साझा हो जाएगा। फिर ये sp संकरित कक्षक, ये sp संकरित कक्षक हाइड्रोजन के वन एस कक्षक के साथ क्या कर लेंगे, अतिव्यापन कर लेंगे। ये वन एस, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, ये सिग्मा वन एस किसका, हाइड्रोजन का, sp किसका, कार्बन का। तो ये कार्बन का sp संकरित कक्षक हाइड्रोजन के वन एस कक्षक के साथ अतिव्यापन करके एक सिग्मा ये बन जाता है और एक सिग्मा ये बन जाता है। ये सिग्मा बंध की कहानी तो ये हुई, ठीक। अब है पाई दो। अब पाई बंध कैसे बने हैं दो, तो मैं यदि पी एक ही काम में आया तो दो असंकरित पी कक्षक बच गए। संकरण में एक ही पी कक्षक काम में आया है तो दो दो असंकरित पी कक्षक प्रत्येक कार्बन पर बच गए। ये तो इस तरीके की रेखीय आकृति बन गई है, तो इस तरीके से। अब एक पी कक्षक ऊपर और नीचे है, एक यानी इसको एक्स एक्सिस मान सकते हो, एक्स एक्सिस पे, और दूसरा आगे और पीछे यानी वाई एक्सिस पे। तो एक्स वाले ऊपर और नीचे, इधर वाले कार्बन के पास भी ऊपर नीचे, एक यूं हो जाएगा क्या अतिव्यापन, दूसरा आगे और पीछे, तो आगे वाले आगे की तरफ से और पीछे की तरफ से अतिव्यापन कर लेंगे, यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे। तो देखो कार्बन, इसके पास दो असंकरित पी कक्षक हैं, ये कार्बन, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन। ये देखो तल के ऊपर, तल के नीचे, तल के ऊपर, तल के नीचे। इसको मैं पी एक्स नाम दे देता हूं, तो ये भी क्या है, पी एक्स है। क्या कर लेते हैं, पार्श्वीय अतिव्यापन कर लेते हैं और सिग्मा सॉरी पाई आबंध का निर्माण कर लेते हैं, तो पाई आबंध बन जाएगा। अब इस कार्बन के पास एक पी कक्षक और बच गया, पी वाई, ये पी वाई, इसके पास भी एक पी वाई, तो अपन आगे और पीछे वालों को यूं तिरछा दिखा देंगे। तो देखो ये पार्श्वीय अतिव्यापन कर लेते हैं इस तरीके से, ये भी पी वाई है और ये भी पी वाई, पार्श्वीय अतिव्यापन करके और पाई आबंध का निर्माण कर लेते हैं। इस तरीके से क्या हो जाता है, पाई आबंध का निर्माण होता है। तो पाई आबंधों को अपन इस तरीके से दर्शा सकते हैं, एक ऊपर की तरफ और एक पीछे की तरफ। तो यूं दर्शा दूं मैं, सी सी एच एच, एक पाई आबंध को अपन यूं दर्शाएंगे, ऊपर और नीचे। एक को थोड़ा सा क्या करेंगे, तिरछा दिखा सकते हो इस तरीके से, यानी दो इलेक्ट्रॉन क्लाउड बन जाएगा, एक सामने की तरफ होगा, एक पीछे की तरफ होगा, एक ऊपर की तरफ होगा, एक नीचे की तरफ होगा, क्योंकि एक असंकरित कक्षक जो है वो इस तरीके से है खड़े और एक है यूं आगे और पीछे। तो इस तरीके से क्या बन जाएगा अपने पास, एथाइन की स्ट्रक्चर बन जाएगी और इसमें सिग्मा और पाई बंध जो हैं वो इस तरीके से निर्मित हो जाएंगे। यदि इनको मैं इसी अणु के अंदर दर्शाना चाहूँ तो ये हो जाएगा, देखो इस तरीके से, एक अतिव्यापन ये हो जाएगा और एक एक्स एक्सिस वाली पी एक्स और पी एक्स में, एक पी वाई और पी वाई के अंदर, और एथाइन मॉलिक्यूल बन जाएगा। तो ये एथाइन का निर्माण। अब कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की लेंथ होती है कितनी, एक सौ चौवन, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन एक सौ चौंतीस और कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन की लंबाई होती है एक सौ बीस पिकोमीटर। एथाइन की स्ट्रक्चर रेखीय, इसकी समतलीय और जो सबसे पहले देखा था एथेन, उसके अंदर कार्बन परमाणु है वो चतुष्फलकीय आकृति में होते हैं। ये समतलीय आकृति में होती है, ये रेखीय आकृति की होती है, और उसको त्रिकोणीय समतल भी कह सकते हैं अपन। उसके अंदर त्रिकोण बन रहे हैं दो, एक और वो दूसरा। और एल्केनों के कार्बन परमाणु sp3 संकरित होने के कारण उनके कार्बन परमाणु जो है वो चतुष्फलकीय आकृति में होते हैं। इसके त्रिकोणीय समतलीय कार्बन होते हैं और इसके अंदर ये रेखीय स्ट्रक्चर इसकी होती है। तो ये एथेन, एथीन और एथाइन के अंदर SP, sp2, sp3 संकरण के निर्माण की प्रक्रिया और कौन-कौन से कक्षक भाग लेते हैं, किस प्रकार से सिग्मा और पाई आबंधों का निर्माण होता है, ये पूरी प्रक्रिया।